इस वक्त हमारे बीच में मौजूद हैं जन क्रांति मोर्चा के आ, सर अपना परिचय आप दीजिए।
नेशनल कन्वेनर, राष्ट्रीय संयोजक।
जी, जन क्रांति मोर्चा के
हाँ, डॉक्टर उमाशंकर सहनी।
डॉक्टर उमाशंकर सहनी जी हमारे साथ में हैं और इनका अपना एक सामाजिक संगठन जिसके राष्ट्रीय संयोजक भी हैं जन क्रांति मोर्चा। इस वक्त बोचहां में जो उपचुनाव हो रहा है तो उसको लेकर के आप मतलब किस तरह से देख रहे हैं?
ये बोचहां का जो उपचुनाव है, ये उपचुनाव समाज के साथ जो भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने जो धोखाबाजी किया और गलत तरीके से प्रोपगंडा करके समाज के वोट को लिया और वोट को लेने के बाद धोखेबाजी किया और समाज के ऊपर जो अपमान हो रहा है, इससे बदला लेने के लिए जन क्रांति मोर्चा ने बोचहां विधानसभा चुनाव में, चूँकि लोकतंत्र है तो हमें मुकाबला लोकतांत्रिक तरीके से करना होगा, इसलिए जन क्रांति मोर्चा संगठन शक्ति के साथ VIP party को समर्थन किया है।
जी। जी। अच्छा, आपका संगठन और आप और संगठन के जो कार्यकर्ता हैं वो सब लोग VIP party को समर्थन कर रहे हैं।
हाँ, सारे कार्यकर्ता लोग लग गए हैं पूरी तरह से। जिला और जिला के जितने भी एक्टिविस्ट लोग हैं, सारे कैडर लोग हैं, वो बोचहां में कैंप कर रहे हैं।
जी। जी।
और कैंप इस तरह से कर रहे हैं कि भाजपा वाले अब तक बोल रहे थे कि हमारी किसी से लड़ाई ही नहीं है, अब बोल रहे हैं कि लड़ाई त्रिकोणात्मक है।
जी।
कल में मैदान, कल से वो मैदान में वो लोग दिखने वाले नहीं हैं। उनके तीस-तीस मंत्री फेलियर हो गए बोचहां में, विधायक फेलियर हो रहे हैं। लोग जो आ रहे हैं पटना से, वो लोग शहर में ही बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और विज्ञापन का प्रचार करके वापस चले जा रहे हैं। ज़मीन पर तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है।
जी।
ज़मीन पर इस समय VIP party, उनके कार्यकर्ता, उनके सपोर्टर्स और जन क्रांति मोर्चा का जो सहयोग मिला है, इससे और भी काफ़ी उत्साह लोगों के अंदर आ गया है और एक बड़ा जीत का कारण बनने जा रहा है।
तो देखिए, भाजपा को जिताने के लिए जिस तरह से भाजपा ने अपने मंत्री विधायक को बोचहां उपचुनाव में लगाया है, ठीक उसी तरह से VIP party के समर्थन में जन क्रांति मोर्चा और अन्य बहुत सारे सामाजिक संगठन हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं। तो जन क्रांति मोर्चा के अलावा और कोई संगठन के नाम?
बहुत सारे जन क्रांति मोर्चा संगठन नहीं है ये, ये तो संगठनाओं का संगठन है।
जी।
इसकी अधीनस्थ लगभग 44 ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहे हैं।
जी।
वो अंदर ही पर्दा के अंदर काम करते हैं, वो बताया नहीं जा सकता है।
हम्म।
बहुत सारे तरह के है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय लोग हैं, तो पर्दा के अंदर ही अंदर काम करते हैं। जैसे आरएसएस है ना, आरएसएस वो अंदर ही अंदर काम करता है भाजपा के लिए, तो हमारा भी ऑर्गेनाइजेशन अंदर ही अंदर काम करता है।
अच्छा, जी। हम्म। जी।
इस समय मुकाबला आरएसएस का मुकाबला हम ही लोग कर सकते हैं, दूसरा के पास वो है ही नहीं, ना तो उनके पास कोई आइडियोलॉजी है, ना उनके पास कोई कैडर है जो मुकाबला कर सके।
बिल्कुल। हम्म।
मुकाबला तो हम ही लोग करेंगे।
अच्छा, एक बात ये बताइए कि जिस तरह से मुकेश साहनी जो मंत्री जी हैं, उनके जो विधायक उनको छोड़ करके जा रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि आपके सामाजिक जो संगठ संगठनाओं का संगठन है वो लोग साथ रहेंगे?
जो छोड़ के जा, हाँ हाँ हाँ, वो तो वो छोड़ के जा रहे इसलिए हम लोग साथ दे रहे हैं ना।
हम्म।
वो रहते तब तो ये लड़ाई होती नहीं ना, वो जा रहे हैं इसलिए हम लोग साथ खड़े हो गए ना, अपने समाज और सोसाइटी के साथ खड़े हो गए।
जी। जी।
क्यों? क्योंकि जो जा रहे हैं वो हमारा नहीं है, हमारा समाज है। हम समाज के अंदर जो शक्ति निर्माण कर रहे हैं उस शक्ति से तो विधायक क्या, मंत्री क्या, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री बनाएंगे। संगठन शक्ति से होता है ना, समाज के शक्ति से होता है ना।
जी जी जी।
तो ये तो विधायक समाज नहीं तैयार करता है, समाज विधायक तैयार करता है। इन विधायक को पता नहीं है हम लोगों की शक्ति के बारे में, इनको पता चल जाएगा।
जी।
अब जब ये चुनाव लड़ के देख लेना, निर्दलीय उर्दलीय, औकात समझ में आ जाएगा, जमानत जब्त हो जाएगी इनकी।
एक चीज़ ये बताइए कि जो विधानसभा ये है यहाँ बोचहा में, तो बोचहा में जो अभी उपचुनाव हो रहा है तो बहुत सारी जगह पे हमने, क्योंकि हम मीडिया चला रहे हैं तो हमने बहुत जगह देखा, वहाँ पर लिखा हुआ है कि भाजपा का नेताओं का आना यहाँ मना है, कुत्ते आ सकते हैं भाजपा नहीं, इस पे क्या कहें?
हाँ हाँ, वो सभी जगह बोर्ड लगा दिए हैं लोगों ने।
जी।
उत्सुक कार्यकर्ता लोग हैं, वो लोग बोर्ड लगा दिया है कि भाजपा को इधर प्रचार के लिए आना बंद है।
हम्म।
तो वो तो जा ही नहीं रहे हैं, तो तो खुशी से लोग लगा रहे हैं।
हम्म।
इनके इनके तो प्रत्याशी जो है वो जा नहीं रहे हैं क्षेत्र में, और जाएंगे भी तो किस मुंह से ले के जाएंगे, किस मुंह से वोट मांगेंगे, क्या कह के वोट मांगेंगे कि तुम्हारी बिरादरी के एक मंत्री बनाए, उस मंत्री को हम बर्खास्त कर दिए, हटा दिए, इसलिए तुम हमको वोट दो।
अभी हम्म। नहीं, वो मांग रहे हैं कि राशन दे रहे हैं पाँच किलो।
ये मांगने के नहीं नहीं, वो पाँच किलो राशन नहीं, ये तो ये लोग तो उस लायक भी नहीं छोड़ा कि पाँच किलो अनाज हम खरीद के खा सके।
जी।
ये दे रहे हैं तो हमारा समाज तो आ, ये है ना, आ, क्या कहते हैं, अल्पसंतुष्ट समाज है।
जी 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 जी।
वो सोच रहे हैं कि यही देकर हम वोट ले लेंगे, वो अब संभव नहीं।
अच्छा, एक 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 आखिरी सवाल है आपसे। अभी जो स्थिति बनी हुई है उसमें ये बहुत बड़े पैमाने पे देखने को मिल रहा है बोचहा विधानसभा में कि मंत्री जहाँ भी जा रहे हैं वहाँ पूरा हुजूम इकट्ठा हो जा रहा है, युवा युवा लोग इकट्ठे हो जा रहे हैं, तो उसमें जन क्रांति मोर्चा के भी लोग हैं।
नहीं, आक, आक्रोश है लोगों के अंदर, लोगों के अंदर, आम लोगों के अंदर आक्रोश है, और जन क्रांति मोर्चा के आ जाने से और आक्रोश बढ़ गया है, इनका हवा निकल गया है भाजपा के लोगों को।
हम्म। जी। जी।
चलिए।
तो ये थे हमारे साथ में डॉक्टर उमाशंकर जी, उमाशंकर सहनी जी, जिन्होंने बताया आप लोगों को कि जन क्रांति मोर्चा पूरे जो है ताकत से मंत्री जी के साथ में है और कार्यकर्ता भी साथ में है और इस चुनाव को ये लोग जीत रहे हैं। धन्यवाद, आप लोग देखते रहिए VIP News Today.